नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihari news और मैं हूँ यति आपके साथ। मोकामा और गोपालगंज के बाद बिहार में एक बार और उपचुनाव होने जा रहा है, जिसकी तैयारी तेज होने लगी है। कुढ़नी उपचुनाव को लेकर सूबे में सियासी पारा चढ़ने लगा है। राजनीति के दांव पेच सब कुछ मुख्य विधानसभा चुनाव की तरह ही है। मोकामा और गोपालगंज उपचुनाव तो कुछ कम पेचीदा वाला था, लेकिन कुढ़नी विधानसभा क्षेत्र का होने वाला चुनाव नामांकन से पहले ही काफी कठिन होता दिख रहा है। यहाँ बीजेपी महागठबंधन से कैंडिडेट्स पर फैसले के साथ ही मुकेश सहनी और ओबीसी फैक्टर भी अहम है। राजनीति गलियारों की बात करें तो कुछ कम कठिन नहीं है। वही महागठबंधन जो कि सात दलों का गठबंधन है, ये वो दल है जिनकी महत्वाकांक्षा सिर चढ़कर बोलती है। महागठबंधन के बीच सबसे पहली परेशानी तो यह है कि चुनाव कौन लड़ेगा। स्थिति यहाँ यह है कि साल 2020 के विधानसभा चुनाव में आरजेडी के उम्मीदवार अनिल सहनी की जीत हुई थी। यह सीट आरजेडी के विधायक अनिल सहनी के सजायपात होने के कारण खाली हो गई है। ऐसे में दावा तो ये भी यहाँ प्रथम दृष्टि आरजेडी का ही बनता है। आरजेडी नेताओं को यह उम्मीद है कि अनिल सहनी के परिवार से कोई खड़ा होता है तो वह सहानुभूति वोट भी उनको मिल सकता है। वहीं बात की जाए एमवाई की तो वो आरजेडी के लिए टेकन फॉर ग्रांटेड ही है। अनिल सहनी वैसे भी पहले जेडीयू में थे, इस बहाने जेडीयू कार्यकर्ता से भी संपर्क में है। सूत्र बताते हैं कि अगर जनता दल यूनाइटेड ने जीत की तो यह सीट आरजेडी को छोड़नी भी पड़ सकती है। दूसरी परेशानी यहाँ यह है कि महागठबंधन में एक समय शामिल रहे वीआईपी पार्टी ने अपनी तरफ से चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी है। इससे महागठबंधन की परेशानी बढ़ गई है। कुढ़नी में निषाद वोटर्स भी अच्छी संख्या में है। अगर टिकट देते हैं तो ठीक और नहीं देते हैं तो निषाद वोट महागठबंधन की राह में रोड़े अटका सकता है। मनोज कुशवाहा इस सीट के प्रबल दावेदार माने जा रहे हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि 2005 से 2015 तक वे यहां से जीतते रहे हैं। अभी तक दो विधानसभा का उपचुनाव आरजेडी ने लड़ा है। सूत्र बताते हैं कि गठबंधन धर्म के तहत एक सीट मांगी जा सकती है। वहीं बात की जाए बीजेपी की तो बीजेपी भी काफी कम परेशान है, नहीं होती दिख रही है। अभी मुजफ्फरपुर में भूमिहार बनाम वैश्य की लड़ाई जारी है। यह लड़ाई जो कि वर्ष 2020 के चुनाव में शुरू हुई वो अभी तक जारी है। कहा जाता है कि इस चुनाव में बीजेपी के कोर वोटर वैश्य ने सुरेश शर्मा को वोट नहीं दिया था, तो नाराज भूमिहार मतदाताओं ने बोचहा विधानसभा चुनाव में बीजेपी उम्मीदवार को वोट नहीं दिया। इसे लेकर मुजफ्फरपुर में अभी तक तानातानी बनी है। वहीं बिहार के मुसलमान राजनीति में सबसे बड़ा भूचाल तब आया जब एआईएमआईएम के चार विधायक आरजेडी में शामिल हो गए। कोचाधामन सीट से विधायक मोहम्मद इजहार असफी, जोकीहाट से शाहनवाज आलम, बायसी से रुकनुद्दीन अहमद और बहादुरगंज के विधायक अंजार नईम ने एआईएमआईएम को छोड़ दिया था, जिसके बाद एआईएम में सिर्फ उसके प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान ही रह गए हैं। कुढ़नी में जातीय समीकरण पर नजर डालें तो यहाँ भूमिहार, कोयरी और निषाद फैक्टर महत्वपूर्ण है। इनके सपोर्टर्स में वैश्य, यादव और मुसलमान मतों की साझेदारी जिस उम्मीदवार के लिए बनती है, राह उसी की आसान होती दिखेगी। फिलहाल इस खबर में इतना ही। धन्यवाद।